Hello and welcome to real quick analysis channel. तो चलिए आज एक और नए टॉपिक पर हम करते हैं अपना रियल एनालिसिस।
शायद आपके ध्यान में हो, भारत ने समय समय पर अमेरिका के कान पर हूटर बजाया है कि भाई बहुत हो गया है, डिफेंस सेक्टर को जितना खोलना था खोल दिया, अब बस आप भारत में इन्वेस्ट करना चालू कर दो। भारत को डिफेंस इक्विपमेंट बेचने के लिए उन्हें भारत में ही बनाना शुरू करो। शीर्ष लेवल पर जो संदेश दिया गया अब उसने साकार रूप ले लिया है। जी हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना, अमेरिका के लेटेस्ट और सबसे आधुनिक F fifteen E X Eagle two के एरो स्ट्रक्चर पर लगने वाला है मेड इन इंडिया का ठप्पा। इतिहास में पहली बार अमेरिकन कंपनी बोइंग ने अपने इतने आधुनिक लड़ाकू विमान की सब असेंबली को बनाने का काम दिया है भारतीय कंपनी Dynamatic टेक्नोलॉजी को। और भी अच्छी बात यह है कि इस पूरे कॉन्ट्रैक्ट का इस बात से कोई लेना देना नहीं है कि भारत को भी ईगल खरीदना पड़ेगा। बोले तो अमेरिका दुनिया के किसी भी देश को ईगल बेचती रहे, उसका एरो स्ट्रक्चर कर्नाटक के बेंगलोर में बना होगा, यह बात निश्चित हो गई है आज। पिछले कई वर्षों से Dynamatic टेक्नोलॉजी बोइंग के लिए छोटा-मोटा काम कर रही थी, लेकिन हर बार उसने बोइंग का दिल खुश किया और आज देख लीजिए इतना बड़ा और क्रिटिकल ऑर्डर उनकी झोली में आ गया। बोइंग का भी साफ-साफ शब्दों में कहना है कि उसने आत्मनिर्भर भारत अभियान के पीछे अपनी पूरी ताकत झोंक दी है, क्योंकि ग्लोबल एरो इंडस्ट्रीज के लिए भारत को इंडस्ट्रियल एंड टेक्नोलॉजी पार्टनर के रूप में अब देखा जा रहा है और धीरे-धीरे भारत में पूरा का पूरा एरोस्पेस एंड डिफेंस इकोसिस्टम खड़ा हो रहा है। सबसे पहले तो इस महत्वपूर्ण कॉन्ट्रैक्ट को जीतने के लिए Dynamatic टेक्नोलॉजी की पूरी की पूरी टीम को कोटि-कोटि धन्यवाद। बोले तो आपने हम सभी को गौरव से भर दिया है। एक समय था जब बोइंग के साथ मिलकर टाटा एडवांस सिस्टम लिमिटेड अकेला इस तरह की एडवांस मैन्युफैक्चरिंग भारत में किया करती थी, लेकिन अब अन्य कंपनियां भी मैदान में पीछे नहीं है। यही होता है जब बहार आती है तो बाग में हर फूल खिलता है, सबको फैलने और फलने का मौका देता है। लेकिन आज यह याद रखना जरूरी है कि यह सब कुछ कोई अचानक से जादू की झड़ी घुमाने से नहीं हुआ है। इसके पीछे मोदी सरकार की पिछले सात सालों का परिश्रम खड़ा हुआ है। वैसे भी सबसे अधिक समय नींव डलने में लगती है। एक बार फाउंडेशन सेट हो जाए तो बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन फर्राटे से हो जाता है। लेकिन फिर भी हमें धैर्य रखना होगा और मोदी जी का साथ बराबर देना होगा। भले ही हमारी मीडिया इन पॉजिटिव डेवलपमेंट्स को कवर ना करे, लेकिन आप स्वयं सोचिए, यदि मोदी जी ना होते तो क्या आज हम यह सब कुछ चर्चा कर रहे होते? अब आप कहेंगे कि भाई जंगल में मोर नाचा, हमें क्या, हमने तो नहीं देखा। तो दोस्तों, अपने सर पर हाथ धरने के पहले जरा आप याद कर लें, इसी साल अप्रैल महीने की बात है जब कोरोना की दूसरी लहर आग उगल रही थी।
तब हमने सब काम छोड़कर ईटीएफ पर एक के बाद एक दबाकर वीडियोस बनाए थे। तब आप में से बहुत ही कम दर्शकों ने वह ईटीएफ के वीडियोस देखे, बोले तो हमें जमकर नुकसान हुआ था। तब चलो आपने हमारे ईटीएफ के वीडियोस नहीं देखे, कोई बात नहीं, लेकिन आज आप यह रिपोर्ट आंखें खोलकर जरूर देख लीजिए। लाइन से हर ईटीएफ ने महज पाँच छह महीनों में क्या तोड़फोड़ रिटर्न दिया है। अरे जनाब, आप एवरेज रिटर्न देखिए सभी ईटीएफ का, तेल नहीं तेल की धार देखिए अब आप। तब हर वीडियो में हमने हाथ जोड़ जोड़ कर विनती करी थी कि भाई जी सही लाइन में लग जाओ, नहीं तो आपके हक का मुनाफा कोई पप्पू पुजारी उड़ा कर ले जाएगा। तब ईटीएफ में निवेश करने के बजाय लोगों ने उल्टा हमें ही गालियां दी, आपको कुछ आता जाता नहीं है, नए नए हो, पुराने टॉपिक पर फोकस करो, घर में बैठकर खाना बनाओ, ऐसे ही कमेंट आते थे तब। लेकिन तब जिन जिन दर्शकों ने ईटीएफ में पैसा लगाया वह आज करारे करारे नोट गिन रहे हैं, क्योंकि भारत के फ्रांस से आगे निकलने का उन्हें सीधा सीधा डायरेक्ट एंड फास्ट मुनाफा हुआ है। अभी भी कुछ नहीं बिगड़ा दोस्तों, सुन लीजिए कान खोलकर, बिल्कुल पिक्चर अभी भी बाकी है, यह खेल अभी भी खलास नहीं हुआ है। आगामी दिनों में आने वाली हर गिरावट मौका ही मौका है। आप इन्हीं मौकों को भुना पाए, इसलिए हमने बनाया है आत्मनिर्भर इन्वेस्टर कोर्स। महज एक हजार रुपए में आप इस कोर्स में शामिल हो सकते हैं और फिर ईटीएफ और स्टॉक्स में निवेश करना आपके बाएं हाथ का खेलना बन जाए तो आप कहना हमसे। आपने तब हमारे ईटीएफ के वीडियोस नहीं देखे, चलो कोई बात नहीं, लेकिन अभी तुरंत लगे हाथों आप आत्मनिर्भर इन्वेस्टर कोर्स को ज्वाइन कर लीजिए। अब यदि ताला मटोली की तो लक्ष्मी जी बुरा मान जाएंगी बिल्कुल।
सो फ्रेंड्स, ये था हमारा आज का एनालिसिस। आई होप आपको आज का टॉपिक और हमारा वीडियो दोनों पसंद आया हो। और यदि आपको ये वीडियो पसंद है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए, वीडियो को शेयर भी कीजिए और अब आप हमारे चैनल की मेंबरशिप भी ले सकते हैं। Thanks for watching this video friends.